दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे थाइम ऑयल के फायदे और उपयोग के बारे में। आप शायद अजवाइन के फूल के एक जड़ी बूटी और भोजन के मौसम के रूप में उपयोग से परिचित हैं। भोजन के स्वाद को जीवंत करने के अलावा थाइम का पौधा थाइमस वल्गेरिस भी थाइम आवश्यक तेल का स्रोत है। अजवाइन के तेल का उपयोग और लाभ। ऐसे कई अध्ययन हैं जो थाइम एसेंशियल ऑयल की खाद्य जनित जीवाणुओं को कम करने या समाप्त करने की क्षमता का समर्थन करते हैं, हृदय स्वास्थ्य का समर्थन करते हैं और शरीर में सूजन को कम करते हैं, अन्य लाभों के बीच। इससे पहले कि आप बाहर जाएं और एक बोतल खरीदें, यह महसूस करना महत्वपूर्ण है कि ऐसा कोई संकेत नहीं है कि अजवाइन के फूल का तेल अपने आप में किसी विशिष्ट बीमारी का इलाज करेगा। जबकि अधिक शोध की आवश्यकता है, वर्तमान में थाइम तेल को समग्र चिकित्सीय कार्यक्रमों के हिस्से के रूप में उपयोग किए जाने पर फायदेमंद माना जाता है। अजवाइन के फूल के तेल में कई यौगिक होते हैं जिनके स्वास्थ्य लाभ होते हैं। इन यौगिकों में शामिल हैं। आइए देखें कि थाइम तेल के विभिन्न उपयोगों के लिए ये यौगिक कैसे फायदेमंद हैं। मुहासे। वहाँ कुछ सबूत हैं कि थाइम का तेल त्वचा पर मुहासे पैदा करने वाले बैक्टीरिया को कम करने में प्रभावी है। अजवाइन के फूल का तेल अन्य आवश्यक तेलों और एक वाहक तेल के साथ मिलाकर मालिश के साथ बालों के झड़ने को रोकने के लिए एक उपचार के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। स्तन कैंसर। एक बहुत ही प्रारंभिक अध्ययन में पाया गया कि जंगली थाइम का अर्क स्तन कैंसर से लड़ने में वादा दिखा सकता है। खांसी और श्वसन तंत्र में संक्रमण। माना जाता है कि थाइम तेल में थाइमोल सामग्री में एंटीस्पास्मोडिक गुण होते हैं। प्रिमरोज के साथ मिश्रित होने पर थाइम आवश्यक तेल को खांसी को कम करने और श्वसन पथ के संक्रमण की अवधि को कम करने में प्रभावी दिखाया गया है। थाइम और थाइमोल में साल्मोनेला, स्टेफिलोकोकस आरियस और हेलिकोबैक्टर पाइलोरी सहित बैक्टीरिया के खिलाफ जीवाणुरोधी प्रभाव पाया गया है। थाइम तेल में कार्वेक्रोल कार्डियोप्रोटेक्टिव क्षमताओं के साथ एक प्रभावी विरोधी भड़काऊ एजेंट था, जो इसे हृदय रोग वाले लोगों के लिए संभावित रूप से फायदेमंद बनाता है। थाइमोल के सूजनरोधी प्रभावों को कई अध्ययनों में प्रलेखित किया गया है। अजवाइन के फूल के तेल में थाइमोल सूजन और संक्रमण को कम करने में प्रभावी है। हाल ही में हुई एक रिसर्च के मुताबिक थाइमोल के एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण इसे ओरल हेल्थ के लिए फायदेमंद बनाते हैं। यौगिक लिस्ट्रीन कूल मिंट माउथवॉश सहित कई दंत उत्पादों में एक घटक है। खालित्य के लिए थाइम तेल का उपयोग कैसे करें? चूंकि अजवाइन के फूल के तेल से नुकसान होने की संभावना नहीं है, आप इसे आजमाना चाहेंगे और देखेंगे कि यह कैसे काम करता है। यदि आप घर पर अरोमाथेरेपी स्कैल्प उपचार आजमाना चाहते हैं तो यहाँ क्या करना है। वाहक तेल के रूप में कार्य करने के लिए जोजोबा तेल या अंगूर के बीज के तेल जैसे वनस्पति तेल चुनें। थाइम, लवेंडर, मेहंदी और देवदार के आवश्यक तेलों में से प्रत्येक में तीन से पाँच बूंदों के साथ वाहक तेल के दो से तीन कप मिलाएं। इनमें से प्रत्येक तेल में गुण होते हैं जो उन्हें बालों के विकास या खोपड़ी के स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद बनाते हैं। लगभग दस मिनट के लिए रोजाना स्कैल्प में थोड़ी मात्रा में मसाज करें। एक घंटे या रात भर के लिए लगा रहने दें। एक हल्के शैम्पू और कंडीशनर से धो लें। इस उपचार को काम करने में कई महीने लग सकते हैं। अगर आपको स्कैल्प में जलन महसूस हो तो बंद कर दें। इस उपचार को आजमाने से पहले ये सुनिश्चित करने के लिए प्रत्येक तेल के साथ एक पैच परीक्षण करें कि यह आपकी त्वचा, आंखों या नाक के मार्गों को परेशान नहीं करता है। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। ऐसी और जानकारी के लिए देखते रहिए। दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।